हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम इस वीडियो में भारत के एक और ऐतिहासिक जगह के बारे में जानेंगे, जिसे Tajlake Palace के नाम से जाना जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को और भी किसी हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में जानना है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे study चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे तो। तो चलिए जानते हैं Tajlake Palace के बारे में। Tajlake Palace राजस्थान के Udaipur में स्थित है। Udaipur को वेनिस ऑफ द ईस्ट कहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि Udaipur में बहुत ऐसे Mahal हैं जो झीलों में या झीलों के किनारे हैं और ये Mahal भारत के प्राकृतिक खूबसूरती और सांस्कृतिक को दर्शाते हैं, जैसा इटली के वेनिस शहर में है। दोनों जगहों में लोग बोट की सफारी का आनंद लेते हैं और जो किनारों पर बसे हुए Mahal है वहाँ घूमते हैं। ये Mahal पिछोला झील के किनारे बसा हुआ है, जिसे देखने पर ऐसा लगता है कि संगमरमर की संरचना झील में तैर रही हो। इस Mahal का निर्माण पंद्रह सौ इक्यावन में हुआ था। इसको बनवाने का काम Maharana Amar Singh ने शुरू करवाया था। Maharana Amar Singh मेवाड़ के सिसोदिया राजवंश के शासक थे। इनके पिता Maharana Pratap सिंह थे। बाद में Maharana Karan Singh ने 1620 से 1628 के बीच में कुछ काम करवाए इस Mahal में। Maharana Karan Singh Maharana Amar Singh के पुत्र थे और इस Mahal का पूरा कार्य Maharana Jagat Singh ने करवाया था, जो Maharana Karan Singh के बेटे थे। पूरा कार्य लगभग सोलह सौ बावन में हुआ था। जगत सिंह के द्वारा इसका पूरा काम करवाए जाने पर इस Mahal का जग मंदिर नाम भी है। ये Mahal Udaipur का सबसे आकर्षण स्थल माना जाता है, क्योंकि इसके बाहर तालाब के किनारों पर पत्थर के हाथियों की मूर्ति एक लाइन में बनी हुई है, जो बहुत सुंदर है। इस पैलेस को लेक गार्डन पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। जग मंदिर का mugal बादशाह शाहजहां से जुड़ा एक दिलचस्प इतिहास है। शाहजहां को बचपन में खुर्रम के नाम से जाना जाता था। वर्ष 1623 में खुर्रम यानी शाहजहां ने अपने पिता जहांगीर, जिन्हें सलीम के नाम से जाना जाता है, उनके खिलाफ विद्रोह कर दिया था, क्योंकि वह सिंहासन पर कब्जा करना चाहते थे और अपनी सुरक्षा के डर से खुर्रम ने Udaipur के मेवाड़ राज्य में शरण ली, जो Maharana Karan Singh के शासन में था।
और Maharana Karan Singh ने खुर्रम को शरण दी, क्योंकि खुर्रम की माँ राजपूत स्त्री थी, जिनका नाम जगत गोसाई था। खुर्रम को इसी जग मंदिर में शरण दिया गया, क्योंकि ये चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। पानी से घिरे होने के कारण ये एक सुरक्षित स्थान था। इस Mahal में कई वर्षों तक खुर्रम शरणार्थी शिविर में रहे और बाद में इसे जगत सिंह ने शानदार Mahal के रूप में बनवाया। इस Mahal के गुंबदाकार मंडप ने खुर्रम पर एक बड़ा गहरा प्रभाव छोड़ा, जो बाद में उनके द्वारा बनवाई गई सबसे अद्भुत इमारत ताजमहल में दिखाई देती है। खुर्रम ही आगे चलकर शाहजहां बने। इस Mahal का ये गुंबदाकार छत वाला स्थान यहाँ का मुख्य स्थान है। Mahal के कोनों में अष्टकोणीय आकार की मीनारें हैं और अंदर बड़े बड़े हॉल हैं। इसकी बनावट राजपूत और mugal शैली की वास्तुकला में बनाई गई है। इस Mahal में बड़े बड़े आंगन हैं और पत्थरों पर सुंदर सुंदर नक्काशियाँ की गई हैं। इस गोल Mahal के पूर्व में संगमरमर की केवल बारह बड़ी बड़ी शिलाओं से बना हुआ एक सुंदर Mahal है, जिसे बारह पत्थरों का Mahal कहते हैं। यहाँ पे बड़े बड़े गार्डन हैं और म्यूज़ियम भी हैं। यहाँ पर बना हुआ गुल Mahal पीले बलुआ पत्थर से बना हुआ है। ये गुल Mahal इस्लामी शैली की वास्तुकला में बनवाया गया है। इनकी दीवारों पर भित्ति चित्र और रंगीन पेंटिंग की हुई हैं। और यहाँ पर एक मस्जिद भी है, जहाँ राजकुमार खुर्रम नमाज अदा करते थे। गुल Mahal एक गुंबद के आकार की संरचना है, जिसके ऊपर इस्लाम का आधा चांद बना हुआ है। इसमें तीन गोलाकार गुंबदाकार कक्ष हैं, जो एक दूसरे के ऊपर बने हुए हैं। तो ये थी Tajlake Palace से जुड़ी कुछ जानकारियाँ। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.